अस्सलाम my dear student, हम कॉम्प्रिहेंशन कर रहे हैं चैप्टर नंबर फाइव की। Thank You Lord, ए अल्लाह तेरा शुक्र है। आप ये पिक्चर देख रहे हैं, आपकी बुक में है। प्लीज don't kill मी, बराए मेहरबानी मुझे मत मारो। I give you oxygen and shelter, मैं तुम्हें ऑक्सीजन और पनाह फराहम करता हूँ। ये दरख्त जो है लकड़हारे को हाथ बांध के इल्तजा कर रहा है। तो क्या ये आदमियों का दरख्तों को काटना आपके ख्याल में सही बात है? ये बिल्कुल गलत बात है। हमें दरख्त नहीं काटने चाहिए, बल्कि मोर प्लांटेशन करनी चाहिए, दरख्तों को ज़्यादा शजरकारी करनी चाहिए। क्वेश्चन है, what will happen to the environment if trees are cut for wood and fuel? And माहौल को क्या होगा अगर हमने दरख्त काटने शुरू कर दिए? And what other benefits we get from trees, और कौन से फ़ायदे हैं जो हमें दरख्तों से हासिल होते हैं? तो trees act like our lungs, कि इनसे हमें ऑक्सीजन हासिल होती है और हमें कार्बन डाइऑक्साइड ये एब्जॉर्ब करते हैं, यानी हमें सांस लेने के लिए जो ऑक्सीजन है वो पौधे हमें फराहम करते हैं। इसके अलावा आप देखें कि दरख्तों का होना आँखों के लिए कितना अच्छा है। They provide us beautiful scenery, इनसे ये खूबसूरत सीनरी बनाते हैं हमारे लिए। ट्रीज गिव्स अस फूड, और फिर हम दरख्तों से खुराक हासिल करते हैं। हम मुख्तलिफ तरह के फल इनसे हासिल करते हैं। इसके अलावा शहद भी दरख्तों से हासिल होती है। Trees are a home to many animals, और आपको पता है कि बहुत सारे एनिमल्स जो हैं उनका बसेरा इन्हीं दरख्तों पर होता है। फिर दरख्त जो हैं हमारी एनवायरनमेंट को कूल करते हैं। Cooling effect of one tree is cooling effect of ten air conditioner, और एयर कंडीशनर कूलिंग करने के अलावा माहौल को गर्मी फराहम करते हैं, लेकिन एक दरख्त जो है वो माहौल को ठंडक फराहम करता है। Trees absorb the ground water and return as rainfall. जहाँ पे दरख्त होंगे वहाँ पे बारिशें ज़्यादा होंगी, क्योंकि वो ज़मीन में जो पानी है उसको जज़ब करते हैं, वो फिर जो है उनसे जो एवेपोरेट होता है बुखारात की शक्ल में, और उनसे बादल बनते हैं और बारिश बनकर बादल ज़मीन पर बरसते हैं। Growing trees improve the quality of ground water. जो tree roots hold soil in place and increase water infiltration. जो दरख्तों की जड़ें होती हैं वो फैल जाती हैं, वो मिट्टी को सही हालत में रखती हैं और पानी बहुत आसानी से नीचे जज़ब हो जाता है।
However trees are disappearing, लेकिन इसके बावजूद जो दरख्त हैं वो गायब हो रहे हैं। We cut down trees to build homes, हम दरख्त काटते हैं और अपने घर बनाते हैं। We cut down trees to make paper, हम दरख्तों से पेपर बनाते हैं। और trees die when there are fires, और जब आग लग जाती है खुश्कसाली की वजह से तो भी दरख्त मर जाते हैं। What happens when trees are gone? What are the effects? अगर दरख्त चले गए तो उनके क्या असरात होंगे? The trees die and the earth is not beautiful. ये जो दुनिया है ये खूबसूरत नहीं रहेगी क्योंकि इसकी खूबसूरती दरख्तों के साथ है। एनिमल्स लूज देयर होम, और जो है बायोडाइवर्सिटी, ज़िंदगी की मुख्तलिफ जो तनव्वो है वो ख़त्म हो जाएगा क्योंकि ये बहुत सारी डिफरेंट एनिमल्स को घर देती है। Animals can't get food from the trees, और एनिमल्स का गुजारा तो दरख्तों की खुराक पे होता है, वो खुराक कहाँ से हासिल करेंगे? जब खुराक नहीं मिलेगी तो एनिमल्स चले जाएंगे। Has resulted in excessive flooding during the rains, दरख्त नहीं जब होते तो सैलाब आ जाते हैं। और फिर ग्लोबल वार्मिंग, आप देखें कि आहिस्ता आहिस्ता दरख्त काटने की वजह से दुनिया का टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, जिससे पोलर आइस जो है वो मेल्ट हो रही है और दुनिया जो है वो ख़ात्मे की तरफ बढ़ रही है। हमें चाहिए कि हम अल्लाह का शुक्र अदा करें, अल्लाह की नेमतों की हिफाजत करें, ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाएं और अपने मुंह से भी अल्हम्दुलिल्लाह कहें उठते बैठते। और सबसे बड़ी बात, अल्लाह की भेजी हुई किताब को Urdu तर्जुमे के साथ पढ़ें अगर हम शुक्रगुजार बंदे बनना चाहते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला कहता है तुम मुझे याद रखो मैं तुम्हें याद रखूँगा। आप सोचें रब्बे कायनात, सारी दुनिया का बादशाह, वो अगर आपको याद करे, और उसका बेहतरीन तरीका याद का यह है कि हम अल्लाह के शुक्रगुजार बंदे बने। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।